हेलो दोस्तों, क्या आप भी लोकेश राहुल को अच्छा खिलाड़ी मानते हो? तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आज भाई ने इज्जत बचा ली, बांग्लादेश में k l rahul की 50 ने बचाई टीम इंडिया की लाज, तो फैंस ने दिल खोलकर की तारीफ। बैन वीएस इंड, भारतीय क्रिकेट टीम के दिग्गज बल्लेबाज k l rahul k l rahul ने बांग्लादेश के खिलाफ ताबड़तोड़ अंदाज में अपनी 50 पूरी की है। एक ऐसे मौके पर जब वनडे क्रिकेट में टीम इंडिया की त्रिमूर्ति यानी शिखर धवन, रोहित शर्मा और विराट कोहली फ्लॉप हो गए, तो बांग्लादेश की धरती पर केएल का बल्ला जमकर गरजा है। उन्होंने तिहत्तर रनों की पारी खेलते हुए टीम इंडिया को सम्मानजनक स्कोर पर लेकर जाने का काम किया, जिसके बाद सोशल मीडिया पर फैंस ने उनकी तारीफ में जमकर कसीदे पड़े हैं। k l rahul ने उनहत्तर गेंदों में बनाए तिहत्तर रन। k l rahul k l rahul अमूमन अपने खराब प्रदर्शन के चलते फैंस के निशाने पर रहते हैं, खासकर बड़े टूर्नामेंट में जब उनकी सबसे ज्यादा जरूरत रहती है तो वह सस्ते में पवेलियन लौट चलते हैं, जिसके कारण अक्सर केएल को आलोचना का सामना करना पड़ता है। लेकिन बांग्लादेश के खिलाफ मुश्किल परिस्थिति में उनके द्वारा खेली गई पारी की जमकर सराहना की जा रही है। जब राहुल बल्लेबाजी करने के लिए आए तो भारत ने महज उनचास के स्कोर पर टॉप तीन बल्लेबाजों को गंवा दिया था। ऐसे में पारी को आगे लेकर जाने की सारी जिम्मेदारी k l rahul k l rahul के कंधों पर आ गई। उन्होंने श्रेयस अय्यर और फिर वाशिंगटन सुंदर के साथ साझेदारी करते हुए उनहत्तर गेंदों में तिहत्तर रन बनाकर भारत को एक सौ छियासी के संयुक्त स्कोर पर पहुंचाया, जिसके बाद सोशल मीडिया पर उनकी जमकर सराहना की जा रही है। दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके अपनी राय जरूर दे और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले।